नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे इस यूट्यूब चैनल में। आज Trident कंपनी ने अपने Q2 के रिजल्ट अनाउंस कर दिए हैं, तो इस रिजल्ट को हम डिटेल में देखेंगे। इसके साथ ही जब मार्केट मंडे को ओपन होगा तो शेयर प्राइस में क्या एक्शन हो सकता है, इसके बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन हम इस वीडियो में देखेंगे। So let's start it. तो सबसे पहले अगर कंपनी का टोटल इनकम देखेंगे तो यहाँ पे इस क्वार्टर कंपनी ने लगभग 14,200 करोड़ रुपीस का टोटल इनकम किया है। अगर इस इनकम को लास्ट क्वार्टर से कंपेयर करते हैं तो लास्ट क्वार्टर कंपनी ने 16,700 करोड़ रुपीस का इनकम किया था। तो इस क्वार्टर कंपनी का जो टोटल इनकम है रिड्यूस हो चुका है। इसको अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपेयर करते हैं तो लास्ट क्वार्टर कंपनी ने 16,700 करोड़ रुपीस का इनकम किया था, तो इस क्वार्टर कंपनी का जो टोटल इनकम है रिड्यूस हो चुका है। इसके बाद कंपनी का नेट प्रॉफिट अगर देखा जाए तो इस क्वार्टर कंपनी ने टोटल 396 करोड़ का प्रॉफिट किया है। तो इसको लास्ट क्वार्टर से अगर कंपेयर करते हो तो लास्ट क्वार्टर कंपनी ने 1238 करोड़ का प्रॉफिट किया था, तो इस क्वार्टर में कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो रिड्यूस हो चुका है। इसके साथ ही अगर आप year on year basis compare करते हो तो लास्ट ईयर इस क्वार्टर कंपनी ने 2288 करोड़ का प्रॉफिट किया था, तो इस साल रिड्यूस होकर 396 करोड़ का प्रॉफिट हो चुका है। अगर कंपनी का टोटल नेट इनकम हम अगर देखेंगे तो इस क्वार्टर कंपनी ने टोटल 331 करोड़ का टोटल नेट इनकम किया है। तो अगर इस नेट इनकम को अगर आप लास्ट क्वार्टर से कंपेयर करोगे तो लास्ट क्वार्टर का जो नेट इनकम है लगभग 1000 करोड़ के आसपास था, और इसी को अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे आप कंपेयर करें तो लगभग 2000 करोड़ के आसपास कंपनी का नेट इनकम था, जो इस क्वार्टर रिड्यूस होके 300 करोड़ तक पहुंचा है। अगर हम कंपनी के ईपीएस यानी कि अर्निंग पर शेयर की बात की जाए तो इस क्वार्टर कंपनी का जो ईपीएस है 0.07 रुपीज़ है, जो कि लास्ट क्वार्टर में अगर कंपेयर किया जाए तो लास्ट क्वार्टर कंपनी का जो ईपीएस था 0.25 रुपीज़ था, तो इस क्वार्टर में घट के वो 0.07 रुपीज़ हो चुका है। तो अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखें तो लास्ट क्वार्टर कंपनी का जो ईपीएस था वो 0.46 रुपीज़ था, जो इस क्वार्टर में घट के 0.07 हो चुका है। अगर कंपनी का ओवरऑल रिजल्ट देखें तो कंपनी का जो नेट इनकम है वो पॉजिटिव में है, लेकिन अगर हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखते हैं तो कंपनी का रिजल्ट जो है, जो नेट इनकम है वो रिड्यूस हो चुका है।
तो इसके बाद हम कंपनी का प्राइस चार्ट देखते हैं। तो जैसे कि हम देख सकते हैं लास्ट कुछ ट्रेडिंग सेशन में इसने ब्रेकआउट दिया था, लेकिन ऊपरी स्तर पे टिक नहीं पाया। तो अब मंडे को जैसे मार्केट ओपन हो जाएगा तो डेफिनेटली इसमें गिरावट आ सकती है और जो शेयर्स है थर्टी थ्री रुपीज़ तक नीचे आ सकता है। तो यहाँ पे आपको एक मौका बन सकता है, तो थर्टी थ्री पे पोजीशन आप बना सकते हैं, क्योंकि इस मंथ का जो प्रोडक्शन डाटा आ चुका है जो कि इस रिजल्ट में इंक्लूड नहीं है, तो वो डाटा पॉजिटिव है। एंड इस क्वार्टर में यूएस की कंडीशन सुधर चुकी है, जो बाकी मार्केट कंडीशन है वो पॉजिटिव है। तो इस क्वार्टर में डेफिनेटली Trident को कुछ टाइम मिलेगा अपना प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए और जो नेक्स्ट क्वार्टर के जो भी रिजल्ट होंगे वो डेफिनेटली पॉजिटिव रहेंगे। मंडे को जैसे मार्केट ओपन हो जाएगा, शेयर में गिरावट पक्की है, तो शेयर निचले स्तर पे आपको मिल जाएगा। तो आप यहाँ पे डेफिनेटली कुछ क्वांटिटी ऐड कर सकते हो और इस क्वार्टर तक आपको इसमें बहुत अच्छा रिटर्न आपको मिल सकता है। सो फ्रेंड्स, मैं आशा करता हूँ ये जो वीडियो है आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट्स करना मत भूलिए। इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching our videos. Bye.